ये तो आप सबको पताएं कि आलू शाका होता है लेकिन अगर हम आपसे कहें कि आलू से बना चिप्स मासाहारी होता है तो क्या आप यकीन करेंगे? नहीं न, लेकिन ये बिलकुल सच है कि आलू से बना चिप्स मासाहारी होता है और आपको ये पता भी नहीं कि किस तरह से आपकी सेहत के साथ खिलवाड हो रहा है तो चलिए आज इस वीडियो में आपको बताते हैं जंक फूड और फास फूड तो हमारे जीवन का एक पार्ट ही बन गया आज की टाइम में आज की जनरेशन तो इन चीजों के बेना एक दिन भी नहीं रहती लेकिन वो ये नहीं जानते कि इन बंद बैकेट्स वाली चीजों को खाने से आपकी सेहत को ही नुकसान होता है लेज़ चिपस तो हर किसी का फेवरिट होता है हर इनसान इसे बड़े चाओ से खाता है और एक बार जब इसे खाने लगता है तो लत लग जाती है ना इसी कि बस ये खतम ही नहीं होती फिर लेकिन क्या आपको पता है कि Lace Chips को बनाने के लिए किस चीज को यूज किया जाता है? अगर नहीं तो मैं आपको बताता हूँ, उसे बनाने के लिए MSG का यूज किया जाता है MSG जो बनता है सूर की चर्वी से, सूर की चर्वी से बनने वाला ये पतार MSG से हट कर अब E631 हो गया है कुछ वक्त पहले लोगों का विरोध करने पर MSG को यूज करना बंद कर दिया गया था और नो MSG वाले पैकेट भी मार्केट में जारी किये गए थे लेकिन कुछ कमपनीज ने E631 का साहारा लेकर लोगों को पागल बनाना शुरू कर दिया कई देशों में ऐसी पैकिंग वाले पदार्थों को बैन कर दिया गया लेकिन भारत में इसे लोग बड़े स्वाद से खाते रहते हैं भारत में अगर आप लेस चिप्स का पैकेट उठा कर देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि उसमें E631 नाम का इंग्रीडियन्ट मौझूद होता है जो की सुवर की चरवी का बना होता है चिप्स में तो इसे डालते ही हैं साथ ही नूडल्स में भी इसका प्रयोग किया जाता है पहले तो सुवर की चरवी का इस्तमाल साबुन बनाने के लिए भी किया जाता था लेकिन बाद में खाने की चीजों का स्वाद बढ़ाने के लिए इसका इस्तमाल होने लगा और companies ने इसे बुलाने के लिए code word रखा ताकि आम उपभुखताओं को इस बात की भनक भी ना लगे क्योंकि उनको डर था कि MSD की तरह E631 भी यहाँ ban ना हो जाए और उनके products की बिकरी में गिरावट ना जाए products बनाने वाली companies आज भी इसका इस्तमाल toothpaste, shaving cream, chewing gum, chocolates, मिठाई, biscuit और conflex बनाने के लिए करती हैं यहाँ तक कि कुछ multivitamin tablets में भी इसका प्रयोग किया जाता है देखे ये चंद लोग किस तरह से लोगों को बेवकोफ बनाने में लगे हुए हैं जो लोग शाका हरी हैं उन्हें धोके से सुवर की चर्वी खिलाते जा रहे हैं अगर आप भी सुवर की चर्वी से बनी किसी चीज को खाना नहीं चाते तो E631 पर गौर जरूर कीजिएगा बाजार में दिखने वाले सुंदर सुंदर पैकेट के पीछे इनके इंग्रीडियंट्स को जरूर पढ़ें और जान लीजिए कहीं इनमें E631 तो नहीं अकॉर्डिंग टू में जितना हो सके अपने घर में चिप्स बनाएं और उन्हें बड़े शौक से खाएं और इस वीडियो को इतना जादा शेयर करें ताकि इन लोगों की सच्चाई दुनिया के सामने आ सके कि वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक करें शेयर करें और पेज को फॉलो करें